हेलो गैस वेल्कम बैक तो मैं चैनल आज मैं फिर से के लिने जा रहा हूँ मिशिन इवो आज मैं जा रहा हूँ अलपाइन माइन बैंजी को मारने वो माइन मेरे घर से जादा दोर नहीं है दोहजर मीटर पी है वो माइन बैंजी को मारने के लिए मेरे पास दोदूगन है उस गन में मेरे पास हजार से वी ज्यादा एम्मो हैं ओका गाइस घोड़े को बार निकालते हैं और चलते हैं अलपाइन माइन में घोड़ा मेरे अंदर ही बंद कर दिया था क्योंकि जब भी मेरे घर के पास तो मेरे घोड़ी को या ले जाते थे या वो मेरे घोड़ी को मार देते थे इसलिए मुझे इसे अंदर ही बंद करना पड़ा कि कोई इसे दुबारा ना मार दे मैं पहुच गया हूँ अलपाइन माइन में यह माइन बहुत ही बड़ी है यह बहुत ही ज्यादा जेको भी जारी है मुझे बैंजी शाहिद नीचे को ही मिलेगी यहां पर एक घर है जॉम्बी अपने घोड़ी को मैं साइड पर खड़ा करता हूं और पहले इन जॉम्बी को मैंफो खत्म करते हैं नगी यह बाद में मुझे ही मारेंगे मैं इनको बोहों मैंने मारता हूं मैंने करBACK लोगा इनके लिए बुर्शी नहीं है बाद में न फिर्शंतर में नहीं है लेकि बां में 2 इनको वैञ्ट मैं TAR थे जान से जीरेगते मुझे हैं pen рек blamed to men आगे अब इस घर में चलते हैं खेटकी से चलते हैं घर में ओके यहाँ पर एक बेंडेज बोक्स है लेकिन पर दो पीछे से आगे यह मुझे मारेंगे जालती है कि मार दिये से यह ठोख भेगेने वाला जॉंपी है यह थोग फेगने वाला जॉंबी आ एक दूर खड़ा है यह अब अंदर चलते हैं एक बोक्स पढ़ए है यहां पर कि बहुत आए समाने इसमें भी सभ उठाऊंगा मैं तो एक मैडिसन बोक्स पढ़ए है दो ब लेकिन ये तो बंध है दिर्वाली खड़की दिर्वाली खड़की खुली है लेकिन शीशा लगा इसको तो मैं तोड़ दूंगा नरसा एक अंदर और एक गोम भी है ओके ये स्पॉन होगे यहां पर मेरे पास मर जा इसने अंदर जाओते हैं यहां पर एक ग्रीन वोल्ट है और ग्रीन कार्ट तो मेरे पास है नहीं कि मेरे घर में है तो अभी तो मैं इसके अंदर से स्वान नहीं ले सकता चलना ही पड़ेगा अभी बाहर करां sir ikke mister in promises कहां पर पर हाँ लेकिन भी मॉद्ए नहीं है मुझे मुझे बस दीख रहे रहे हैं वेंजी नहीं दिख रही है कि पंसे हमें क्रेस्ट correlate हमलते हैं जो बहुत the health करते हैं तोल बनाने में कहा पार हाँ यहाँ फर इनसे भी नीचे उतर और मेरी हालता जाएगी चलो इतनी भी नहीं गई अब ही मुझे बैंजी को टूड़ना है उसकी रोने के अवास तो आ रही है वैसे बैंजी यहीं पर है नीचे जोंबी है वोर ही बैंजी मुझे दिख गई है यह तीर तो नहीं लगा इसे कि थोड़ा सोग पर करके मारना पड़ेगा ओके लग गई इसे तीरेक अब यह आएगी भाग कर मेरे पास बहुत तेज अब मुझे गन निकाल लेनी चाहिए ओके काँ पर गई है यह एक तो बहुत फास्ट भी है मुझे भागना पड़ेगा थोड़ा सा निकाल यह मुझे मार देगी ओके इनको मारता हूँ पहले तो ओके काँ पर गई है इसके अबास तो आ रिये मुझे ओके आगे चल कर देखते हैं पहले ओके यह वो रही वहां पर ही रोने लग दी है फिर से अब यह आजा अब क्या दी है यह दूकर उस आजा अब मुझे थोड़ा सा भागना पड़ेगा यह तो यह मेरे दो नुग गंप और एक भुव की धिरूबिलिटिma कर देगी और मेरी हल्थ भी और यह मुझे मार भी रही है मेरी हल्थ भी कम कर देसने थोड़ा सा भागना पड़ेगा आगे को अब मारता हूँ ओकी ये फिर से भाग गई अब यार इसकी हेल्थ फिर से बढ़ने लगी अच्छा मुझे एक बास समझ में आ गई अगर बापस गई ये अपने वही जगा पर जहांपर ये पहले थी तो इसकी हेल्थ दुबारा से बढ़ जाएगी शोड़ी गाइज ये फिर से हील होने लगी है अब मुझे थोड़ा सा भाग ना पड़ेगा ओके अब मारता हूँ मैं इसे अब ये फिर से हील हो रही है अब मुझे इसकी फिर से हेल्थ कम करनी पड़ेगी सारी हैं गोलियों बरबाद मुझे फिर से मारना पड़ेगा इसको एक तो इसकी हल्थ भी बोज आता है ओके थोड़ा सा भागता हूं आगे को मैंने ध्यानी नहीं दिया था मेरे पस हल्थ ही नहीं है मैं तो सीदा आगे इसको मारने के लिए ओके वो आ रही है दूम्बी इसके साथ मैं पुदा नहीं तीर से क्यों मारने लग जाता हूं इनको भागना पड़ेगा हैल्थ नहीं है मेरे पार ओके कहां पर गी यह ओके इसको मारता हूं पहले तो ओके मार दिया इसको तो ओके एक गन की भी डिरिविल्टी मेरी खतम हो गई कोई बात में लेकिन मेरे पास दूसरी गना है अबे यार यह फिर से आ गई ओके यहाँ पर थोड़ से लूड कर लेते हैं क्या पता कोई समानी मिल जाए बढ़ी असा लेकिन इन जॉंबी इसको भी मारना पड़ेगा मुझे साथ साथ अब रुक जा ओके मार देन को नर्स आ गई इसको भी मारता हूँ रुक जा नर्स इतने तीर लग गए अभी नहीं मरी तू ओके मर गई एक यह रहा बस ओके मार देन सबको ओके अब हील करते हैं थोड़ी सी फूट बोक्स पड़ा है यहाँ पर ओरन मिला मैं ज़े यहां से ओके अब नीचे को चलते हैं ओके बेंजी वो रही भाग कर जा रही है वो फिर से अपनी लोगेशन पर जारी है भाग कर मैं घूम कर जाता हूँ वहाँ से क्योंकि अगर मैं नीचे से गया तो नीचे जॉम्बीज भी बहुत है और इन सब को तो मैं मार नहीं पाऊंगा तो मैं घूम कर चलता हूँ हील भी कर लेते हैं साथ साथ क्योंकि यहाँ पर जॉम्बीज भी बहुत है अबे क्या हो गया मैं आगया तेरे पाव तूने देखा ही नहीं रोग जा नाप पता था मुझे तू यही करेगा यहां पर पार्ट बोक्स पड़ा है इसमें सभी समान मिल गया मुझे ओके आगे चलते हैं अब कहां पर भी बेंजी इसको ढूना बड़ेगा मुझे ओके वो रही उसका निशान आ गया है मुझे पहले तीर से इसे बुलाता हूँ मैं उपर अब एक कहां पर गई अच्छा आजा आजा ओके अब मैं गण निकालता हूँ जब वो सामने से आईगी मैं साथ के साथ इसको गोलियां मारनी शुरू कर दूँगा वो आ गई एक तो यह तेजी बहुत है मर जा अब एक कहां पर गई अब यह बहुत पास आगी यह तो मेरे अगर इसे ने मुझे हिट कर दिया न थोड़ा सा भी मेरी गंड की डूरेबिल्टी खतम हो जाएगी और मैं बहुत से तो मार नी सकता इसको यह भी पावर है एक इसके पास अब यह फिर से जा रही है इसको मैं फिर से नहीं जाने दे सकता नि तो यह फिर से हील हो जाएगी मुझे भागना पड़ेगा इसके पीछे लेकिन मैं उपर से जाऊँगा क्योंकि नीचे तो जोंबीस बोट हैं अब यार एक तू नर्स यह दो को पागल से यहीं पर फिर से रहते हैं अब यार उसकी फिर हेल्थ फुल हो गई चलो कोई बात नहीं इस बारी मैं पूरा ही मार दूँगा इसे इस बारी नहीं डरूँगा मैं इसे इस बार मुझे बस इसको गोलियां ही मारनी है, बस गोलियां मारनी है, और कुछ नहीं करना, ओके, आने वाली है वो, ओके, आगी ये, ओके, हैस्थ हो रही है कम इसकी, अब ये तो बहुत पास आगे मेरे, थोड़ भागना पड़ेगा मुझे, अब निकासता हूँ फिर से गन, ओके, अब इजी है इसको मारना, थोड़ी से ही रहेगी इसकी हैल्थ, लेकिन मेरी भी थोड़ी से ही हैल्थ रहेगी, मुझे जल्दी से ही मारना पड़ेगा इसको, लेकिन थोड़ी से हैल्थ बढ़ लेता हूँ पहले मैं, अब इसने मेरी 30% हेल्थ गल दी, लेकिन कोई बार नहीं, ये भी मरने ही वाली है, बस एक बार ये थोड़ी से दूर हो जाए मुझे, फिर मैं एक दम से घूम के इसको मार दूगा, बहुत ही कम हेल्थ रहेगी इसकी, अब घूमता हूँ, इसको मारता हूँ, अब थोड़ी से हेल्थ रहेगी इसकी, बस 40% हेल्थ रहेगी इसकी, ओके मार दिया मैंने, ओ गाइस, ओके इसने मुझे एंबर दिया है, 9mm की ammo दी है, एक spring दिया है, कुछ गन के पार्ट दिया है, और एक रसी दी है, ओके गाइस, बैंजी को मार दिया है मैंने, अब इसको मारना वैसे मुश्किल नहीं था, लेकिन मुझे डर लग रहा था, क एली बार ही में होता इसको, अगर हम बार बार मारते रहेंगे इसको, तो इसको हम बहुते भी मार सकते हैं, हेल्थ फूल करके इस जगह को लूटते हैं, और चलते हैं घर में, ओके मुझे बैंड़िज बनानी पड़ेगी, और इस माइन में इतने भी जादा जूंबी नही यहाँ पर, इन सब डब्बो को लूटता हूँ मैं, और चलता हूँ गर में, ओके यहाँ पर जूंबी इस हैं, मैं को मारता हूँ पहले में, ओगर यार ओके गाईज फुल से उपर चड़ते हैं यहां पर भी बोक्स है एक ओके स्क्रैप्स, ग्लू, काववील मिला मुझे यहां पर एक घर है मैंने जॉंबी स्टो मार दिया थे लेकिन समान नहीं लूटा था कोई यहां पर बोक्स पढ़ा है यहां पर एक आगे बोक्स पढ़ा है इस बोक्स में होता है बोसर असमान ओके मिल गया मुझे ओके यह क्या है ओएल ओके गाईज अब चलते हैं अपने घर में गोड़ा मेरा उदर की साइड़ा है मैंने माग कर दिया है गोड़े पर ओके गाईज गोड़े पर बैड़ कर चलते हैं अब मैं किसी बंदे के हाल से नहीं मरना चाता अब मैं सीज़र घर ही जाओंगा और इस एमबर को मैं अपने घर की चेस्ट में लगा दूँगा जिससे मेरा स्कोर बढ़ेगा ओके गाईज मैं पहुंच गया हूं अपने घर में गोड़े का अंदर ही खड़ा करते हैं और चलते हैं बार गर में आ गया हूं मैं द्रपाजा बंद करते हैं एमबर चेस्ट में एमबर को रखते हैं ये 30 मिनट में त्यार हो जाएगा और मेरा लैवल बढ़ जाएगा मुझे नहीं एक वर्क बेंच से रिपेरिंग स्टेशन ये चाहिए मुझे लेकिन मेरे पार रिपेरिंग पलेट नहीं है ये मुझे मिलेगी यहाँ पर यहाँ पर मैं हूँ ये मुझे यहाँ पर ही मिलेगी लेकिन यहाँ पर है नहीं मैं ने देखा है सबी जगा पर क्योंकि इससे मैं अपने गन को रिपेर कर सकता हूँ ओकी यह वहाँ पर आ रहा है मार्क मुझे ओके इसने मुझे एक रिवर सिटी बताया है कि रिपेरिंग प्लेट मुझे यहाँ पर मिल सकती है ओके गई चलते हैं रिवर सिटी में रिपेरिंग प्लेट को लेने पहले मैं अपना सारा समा रख दूँ ओके गई सारा समा रख दिया है मैंने अब चलते हैं घोड को लेकर रिवर सिटी में ओके वो रिवर सिटी मेरे घर से जाथ दूर नहीं है और सब्सक्राइब है just subscribe गोड़े को गरते हैं खड़ा यहीं पर और नीचे उतरते हैं और किरिवर सीटी ही थोड़ी सी आगे है मुझे लगता है यह में जगा पर यह ए बैगा है तो थोड़ी सी गर है तो मुझे आगे जाना पड़े गा इस बोक्स भी समान मिल गया मुझे अब अंदर की साइड चलते हैं जहांपर मेन बिल्डिंग है रिवर सिटी की अब ये क्या है अब कोई उपर से गोलिया मार रहा है मुझे छेपना पड़ेगा पहले ये जगह क्या यही पंगा है उपर की साइड जोंबीस को भी गंदी होई है और वो वहां से गोलिया मारते हैं ओके दूसरी साइड से चलते हैं कि ये जगह ठीक है यहां पर मैं अपने गोड़े को खड़ा कर सकता हूं और इन जोंबीस को मारता हूं पहले तो मैं ज्यादा काली हो रही है मार खाने की रोक जाबे को के अंदर की साइड चलते हैं मुझे पिस रिपेरिंग प्लेड जाहिए मैं रिपेरिंग प्लेड जोंबीस को मारना एक वो रह गई जोंबीस को मारने का मज़ा भी है वैसे उके मार जे इसको अब मुझे नीची की साइड जाना है लेकिन पहले वो रहा एक बंदा वोक यहां पर बोक्स पड़े है बैंड़ेज बोक्स पड़ा है पाड बोक्स है वोक यही दो बोक्स है य Okay. नीचे दोरते हैं ऐसे भाय। सारे बोक्स डूंदे हैं. तब जाके मुझे रिपेरिंग प्लेगी । इस घर में चलते करूं। इस घर में भी बेंडीज बोक्स रउत तो एक बैंजी भी है यहाँ पर बैंजी से तो मैं पंगे नहीं लूँगा एक फोड बोक्स है एक यहाँ पर पीछे बड़ा सा बोक्स पड़ा है जिसमें मुझे फ्रिज मिला ओके एक रिपेरिंग प्लेट मिलगी मुझे अब यार मेरे बैक पैंग में जगाई नहीं है ओके एक मैंने यह बैट फेक दिया है ओके उठा लिया मैंने रिपेरिंग प्लेट लेकिन मुझे दो चाहिए तो मुझे एक और रूहना पड़ेगा ओके यह मीड फेक देता हूँ मैं और यह जो मेरे पास खाने पीने के समान है इनको खा लेता हूँ इनसे मेरा फूड बार भी फूड रहेगा और बैक पैक में मेरी जगा भी बन जाएगी ओके थोड़ा सा ही जगा खाली हुई है मुझे बो की आमो बनानी पड़ेगी अभे उसने फिर गोली मारने की कोशिश की इसको मार कर देखू मैं यहां से इनसे भी पंगे लेने का मज़े ही आता है ओके एक को मार कर देखता हूँ मैं लेकिन इसका निशाना बहुत पक्का है जब मैं थोड़ा सा भी उपर की सेट जाता हूँ यह तभी की तभी ही गन में रूपर कर देता है और इनका निशाना भी बहुत अच्छा है ओके भाग नहीं पड़ेगा मुझे यहां से तो चलो एक रिपेरिंग प्लेर तो मिलगी मुझे मैंने ना उस घर में जाना है जिस घर में इतनी ज्यादा स्क्योटी है तो आगे जलते हैं धीरे-धीरे घर से कवर ले लेकर ओके मैं पहुँच गया हूँ उस बिल्डिंग के पास तावर के नीचे जलते हैं तावर के नीचे आगया हूँ मैं लेकिन थोड़ सी गोली लगी मुझे फिर भी अब मुझे भागना पड़ेगा सीधा अब ये बज़ गया ओके ये डेंजर जोन है यहाँ पर जोंबी है बहुत सारे ओके इसको मारता हूँ पहले तो मैं लगा इसको एक तीर अब मैं इसको गन से मार देता हूँ बस ये थोड़ा सा ही रह गया बस इसकी थोड़ा सी हैस रहेगी ये मार दें मैंने अब आगे जलते हैं बहु ये क्या कितने सारे गोंबी है यहाँ पर बहु ये मार देंगे मुझे बहु भी इनको दो मैंने देखा ही नहीं था इनसे फाइट करना बहुत ही डिफिकल्ट है जो मेरे पास सारे समाना है उसको रखकर मैं सीधा जाऊँगा रिवर सीटी में रिवर सीटी में जाकर मैं सीधा उसक बिलडिंग में घूस जाऊँगा अगर कोई जॉंबी मिला मुझे तुम उसको नहीं मारूँगा सिर्थ मैं उसके अंदर जाने की कोशी करूँगा देखते हैं क्या है उस बिल्डिंग के अंदर ओके गाईस मैं पहुंच गया हूँ रिवर सिटी में दुबारा से ओके वो बिल्डिंग आगे ही है ओके वो डेंदर जोना आगया है फिर से आगे ही जॉंबी खड़े है ओके एक जॉंबी खड़ा है आगे इसको मारता हूँ पहले मैं अब ये क्या पर जा रहा है ओके ये तो भाग रहा है चलो ये तो भाग गया इदर का रस्ता खाली है दूसरी साइड वैसे जूम्बी है तो मुझे एक जूम्बी आगे पीछे इसको मारता हूं एक बाहर जूम्बी है बहुत ही ख़दनाक एक बोक्स पड़ाई यहां पर ओके वोक्स पो लूट लिया है मैंने इन बंदों को पता चल गया है जिए मैं आगया हूं अंदर इनको मारना वैसी बहुत ही मिश्किल है इनके पास भी गन है मैं सीडें सूपर भागता हूं अभी शिट अभी यहां पर वीजों भी है अभी मैं फस गया हूं अभी मैं जाई नहीं पार आगे अभी या ओके मार दिया नहीं मुझे फिर से ओके गाईस मुझे चल गया है पता इसको मारना बहुत ही मुश्किल है ओके जो दूसरे वाला जोंबी है उसको मारना बहुत ही मुश्किल है जब मैं पहले भी रिवर सिटी में आया था तब तो मैं Benzie को मारने आया था मुझे पता चल गया था कि मैं Benzie को नहीं मार सकता क्योंकि तब मेरे पास सिर्फ बो थी और मेरे पास गन में M.O. नहीं थी लेकिन इस पार मैंने Benzie को मार दिया जब मैं दुबार से River City में आया तो मैंने ये तो देख लिया है इन्होंने गैंग मनाई हुई है एक जिसमें बंदे ही है और Zombies भी हैं क्योंकि बहुत ही तगड़ी तगड़ी गन है इनके पास और इतने बड़े बड़े Zombies हैं और छट पर भी Zombies बिटाए हुए हैं इन्होंने भी कोई आना जाए हमारे पास तो मतलब इनको अगर मारना है तो पहले उपर की Zombies मारने पड़ेंगे जो शाद अपर है उसके लिए सनाइपर लगेगी जो मेरे पास है नहीं और जब हम नीचे के Zombies मारेंगे तो वहां पर एक बड़ असा Zombies आएगा Benzy के Benzy से ज्यादा खसरनाग एक तो Benzy है वहां पर एक और Zombies है जिसका नाम अभी मुझे पता नहीं है अगर मारा है उस Zombies को आपने तो मुझे पलीस comment box में बता दें क्योंकि मुझे भी मारना उसको ओके गाईज इस वीडियो को करते हैं यहीं पर end और यह वीडियो आपको अच्छे लगी हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए मैं मसता हूँ आपको अगली वीडियो में करते हुआ है करते हैं